नमस्कार, welcome back to our YouTube channel Disha Agriculture Academy. और इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं wasteland and watershed management BSc AG बच्चों सिक्स सेमेस्टर, यहाँ पे फोर्थ पढ़ गया गलती से, सिक्स सेमेस्टर का पेपर है, ठीक है, छठवां सेमेस्टर का। यहाँ पे गलती से चार पड़ गया, लेकिन जो ये विषय है WATERSHED AND WASTELAND MANAGEMENT, ये सिक्स सेमेस्टर का है जो कल पेपर होगा। तो इस वीडियो में हम लगभग पचास ऐसे क्वेश्चंस लेके आए हैं जो आपसे सीधे पूछ लिए जाएंगे, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो वीडियो आप पूरा वॉच करना, एंड तक आप लोग बने रहना। कंटिन्यू करते हैं क्लास को। वाटर हार्वेस्टिंग जो शब्द किसने दिया, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो ये शब्द दिया था मायर्स ने, यानी जो वाटर हार्वेस्टिंग शब्द है ये किसने दिया था बच्चों, ये दिया था मायर्स ने। ऑप्शन मायर्स यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है N B double S L U P, यानी national bureau of soil survey and land use planning. पूरा नाम क्या है इसका, national bureau of soil survey and land use planning. और ये कहाँ पर है, ये नागपुर महाराष्ट्र में है, ठीक है ना। पूरी क्लास देखना, कहीं मत जाइए भाग कर, ये सारे क्वेश्चन आप देख लीजिएगा। कल के पेपर में आप पेपर अच्छा होगा और यहाँ से बहुत सारे प्रश्न जो है पेपर में देखने को आपको कल मिलने वाले हैं। मरुस्थली मिट्टियाँ बच्चों कहाँ पे पाई जाती हैं, मरुस्थली जो मिट्टियाँ हैं ये कहाँ पे पाई जाती हैं, तो arid and semi arid region, यानी शुष्क और अर्ध शुष्क जो क्षेत्र होते हैं वहाँ पर ये मिट्टियाँ पाई जाती हैं, ठीक है। चलिए, काजरी कहाँ पे बच्चों, central arid zone research institute, central arid zone research institute Kajri, ये है जोधपुर राजस्थान में। और एक और है Balmi, water and land management institute, बच्चों ये कहाँ पे, महाराष्ट्र में है। एक इंस्टीट्यूट और है जो परीक्षा में आपसे पूछा जा सकता है, उसका नाम है क्रीडा। क्या नाम है उसका, CRIDA, central research institute for dryland agriculture. क्या मैंने बोला, क्रीडा का पूरा नाम होता है central research institute for dryland agriculture. और ये बच्चों कहाँ पे है, हैदराबाद में है, हैदराबाद में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगला प्रश्न कि विश्व आर्द्र भूमि दिवस कब मनाते हैं, तो प्रतिवर्ष दो फरवरी को ये मनाया जाता है। नेक्स्ट प्रश्न, national wasteland development board, national wasteland development board की स्थापना कब हुई थी, उन्नीस सौ पचासी में।
National WASTELAND DEVELOPMENT BOARD, इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ पचासी में। अगला है हमारा इक्रीसेट, ये कहाँ पर है? हैदराबाद, आंध्र प्रदेश में बच्चों। इक्रीसेट का पूरा नाम क्या होता है? International crop research institute for the semi arid tropics. क्या है इसका पूरा नाम? International crop research institute for the semi arid tropics. और ये हैदराबाद में है। हैदराबाद में एक जगह पड़ती है जिसका नाम है पतनचेरू। हैदराबाद में एक जगह है पतनचेरू, वहाँ पे ये स्थित है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, अधिकांश फसलों के लिए मृदा पीएच कितना होना चाहिए? तो छः से सात पीएच अच्छा होता है खेती की दृष्टि से। भारत में सबसे अधिक कौन सी मृदा पाई जाती है? तो इंडिया में सबसे ज़्यादा जलोढ़ मिट्टी पाई जाती है, जिसको अपन लोग जो है एलुवियल सॉइल के नाम से जानते हैं। पौधे जो लवणीय पानी में उगाते हैं, ऐसे प्लांट्स जो लवणीय पानी में उगते हैं उन्हें क्या बोलते हैं? हेलोफाइट। लवणीय क्षारीय मृदा में हरी खाद की प्रमुख फसल कौन सी है? ढैंचा। जो लवणीय क्षारीय भूमियाँ हैं वहाँ पर हरी खाद के रूप में आप जो है ढैंचा का यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट है हमारा, भारत में हरित क्रांति के पिता कौन है? एम एस स्वामीनाथन है। अम्लीय भूमि का पीएच मान कितना होता है? ऐसी मृदा जिसका पीएच मान सात से कम है वो मृदा क्या कहलाती है? अम्लीय मृदा। और जिसका पीएच मान सात है वो कहलाएगी उदासीन। और ऐसी मृदा जिसका पीएच मान सात से अधिक होता है वो क्षारीय कहलाती है। Aluminium F E M N, A L F E M N, इनकी जो अधिकता वो किस मिट्टी में ज़्यादा होती है? तो अम्लीय मृदा में इनकी अधिकता पाई जाती है। यानी एल्यूमिनियम है, फेरस है, मैग्नीज है, अम्लीय मिट्टी में इनकी अधिकता पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? लीचिंग के द्वारा किस मृदा को सुधारा जा सकता है? वो कौन सी मृदा है जिसको लीचिंग के द्वारा रेक्लेमेंस किया जा सकता है, रेक्लेमेशन किया जाता सकता रेक्लेमेशन किया जा सकता है, यानी सुधारा जा सकता है? तो लबड़ी मृदा को, जो लबड़ी मृदा है उसको जो है लीचिंग के थ्रू सुधारा जा सकता है। क्षारीय मृदाओं में किन तत्वों की अधिकता पाई जाती है? तो सोडियम की अधिकता होगी, मॉलिब्डेनम की अधिकता होगी, बोरान की अधिकता होगी। इन तत्वों की अधिकता जो है क्षारीय मिट्टी में ज़्यादा होती है। क्षारीय मृदाओं के लिए सबसे उपयुक्त जो हमारा उर्वरक है डीएपी और कैल्शियम अमोनियम नाइट्रेट होता है। नेक्स्ट, सोडियम कार्बोनेट और सोडियम बाइकार्बोनेट की अधिकता किस मिट्टी में? क्षारीय मिट्टी में। यानी सोडियम कार्बोनेट, सोडियम बाइकार्बोनेट, इनकी अधिकता जो है क्षारीय मृदा में ज़्यादा होती है। बात करी जाए कि अम्लीय मृदा में विनिमयशील सोडियम की मात्रा कितनी होती है बच्चों? पंद्रह से कम होती है। जो हमारी एसिडिक सॉइल है, जो अम्लीय भूमि है, उसका पीएच मान पंद्रह, जो उसका पीएच कितना होगा? साढ़े आठ से कम होगा। जो अम्लीय मृदा होगा बच्चा, उस पीएच कितना होगा? सात से कम होगा। अम्लीय मृदा का पीएच मान सात से कम होगा और विनिमयशील सोडियम की मात्रा पंद्रह परसेंट से कम होगी। ये पॉइंट आपको याद रखने हैं।
अम्लीय मृदा को किसके प्रयोग से सुधारा जा सकता है? तो आप चूने का प्रयोग करके अम्लीय मृदा को सुधार सकते हैं, इसमें कोई बहुत ज़्यादा बड़ी दिक्कत वाली बात नहीं है। अम्लीय मृदा को चूने के प्रयोग से आप सुधार सकते हैं। वहीं पर क्षारीय मृदा को हम लोग जो है जिप्सम व पाइराइट का प्रयोग करके सुधार सकते हैं। देखो भाई, टाइम ज़्यादा है नहीं, इसलिए फटाफट के अंदाज में रिवीजन क्लास चल रही है, इसको बेहतरीन तरीके से आप अटेम्प्ट कर लीजिए। अम्लीय मृदा में एस ए आर कितना होता है? जो अम्लीय मिट्टी है उसमें एस ए आर, इसका मतलब हुआ सोडियम एब्जॉर्प्शन रेशियो। अम्लीय मृदा में कितना होता है बच्चों? तेरह से कम। लवणीय मृदा में यही तेरह से कम होता है, दोनों में कम होता है, ठीक है। इसके बाद अपन लोग बात करेंगे, इसी पॉइंट में नेक्स्ट बात करने वाले हैं, कैल्शियम प्लस पोटेशियम की अधिकता किस मिट्टी में ज़्यादा है? अम्लीय मृदा में, ठीक है। उच्च लवण सहनशील फसलें कौन होती है जो ज़्यादा लवण को सहन कर लेती हैं? जौ है, सरसों, कपास, ठीक है, ये होती हैं। अधिक वर्षा वाले क्षेत्रों में किस प्रकार की मिट्टी पा, पाई जाएगी? अम्लीय मृदा। अधिक वर्षा वाले क्षेत्रों में कौन सी मिट्टी ज़्यादा पाई जाती है? तो उसका आंसर हो जाएगा अम्लीय मृदा यानी एसिडिक सॉइल। इसके बाद नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, क्षारीय मृदा में है किस आयंस की अधिकता होती है? तो क्षारीय मृदा में जो है ओ एच नेगेटिव यानी हाइड्रोक्सिल आयंस की अधिकता पाई जाती है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जबकि जो एसिड यानी जो अम्लीय भूमि होगी उसमें हाइड्रोजन की अधिकता पाई जाती है, जबकि क्षारीय में क्या है? हाइड्रोक्सिल यानी ओ एच नेगेटिव आयंस की अधिकता होती है क्षारीय मिट्टी में। मृदा संरक्षण की विधियाँ कौन कौन सी हैं? सॉइल कंजर्वेशन की विधियाँ कौन कौन सी हैं? तो कंटूर टेरेस है, जिंक टेरेस है और बेंच टेरेस, ये तीनों विधियाँ जो हैं मृदा संरक्षण को बढ़ावा देती हैं। नेक्स्ट बात है question number next, hydrogen plus के सांद्रण के लघुत्तम व्युत्क्रम को भाई क्या बोलते हैं? पीएच, पीएच बोलते हैं। पीएच में जीरो से चालीस तक जो है नंबर होते हैं, जीरो से चालीस नहीं बल्कि बेटा चौदह तक होते हैं, जीरो से चौदह तक इसमें अंक होते हैं, ठीक है। पीएच की खोज की थी एस पी एल सोरेनसन ने, पीएच की खोज की थी एस पी एल सोरेनसन ने। नेक्स्ट है विद्युत चालकता को मापने की इकाई मिलीमोज प्रति सेंटीमीटर। जो विद्युत चालकता है, इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी है, इसको मेजर करने की जो यूनिट है वो है मिलीमोज प्रति सेंटीमीटर। अम्लीय मृदाओं में किसकी कमी पाई जाती है? तो जो अम्लीय भूमियाँ होंगी उसमें बच्चों मैग्नीशियम की कमी पाई जाती है। किसकी? मैग्नीशियम यानी एम जी डबल प्लस की। जो लाल मिट्टी है उसका रंग लाल किसके कारण होता है? ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो फेरिक ऑक्साइड के कारण इस मिट्टी का रंग लाल होता है, फेरिक ऑक्साइड के कारण इस मृदा का रंग लाल होता है। नेक्स्ट है पच्चीस नंबर, मृदा क्षरण किसके कारण होता है? तो तीव्र शहरीकरण के कारण भी हो रहा है, अधिक चराई से भी होता है और पौधों को काटना, इन सभी कारण जिम्मेदार हैं, ये सारे कारण जिम्मेदार हैं मृदा क्षरण के लिए, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा अभिनालिका क्षरण का बृहद रूप क्या है बेटा? रिल इरोजन।
जो गली इरोजन है इसका जो बृहद रूप है वो क्या है? रेल इरोजन। मृदा क्षरण को कौन बढ़ावा देता है? जल, वायु और ग्लेशियर, ये तीनों देते हैं। इसके बाद नेक्स्ट है, अवनालिका यानी गली इरोजन को हटाया जा सकता है। तो प्यारे बच्चों समतलीकरण से जो अवनालिका हो जाती है, जो गली बन जाती है मृदा अपरदन में, तो उसको कैसे हटाया जा सकता है? तो आपको क्या करना है, लैंड का लेवलिंग कर देना, समतलीकरण के माध्यम से आप उसे हटा सकते हैं। शुष्क मृदाएँ कहाँ पे पाई जाती है बच्चों? जो शुष्क मृदाएँ हैं इसको बोलते हैं एरिडिसोल, यानी जो शुष्क मृदाएँ हैं वो एरिडिसोल गढ़ में आती हैं और ये पाई जाती हैं कहाँ पे? राजस्थान में ज़्यादा पाई जाती हैं, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट टर्म की बात करेंगे हम लोग, कैल्साइट का सूत्र क्या है? Calcium carbonate C A C O three. इसके बाद दूसरा हमारा डोलोमाइट का सूत्र क्या है? C A M G C O three का होल टॉइस। और एक और सूत्र है हमारा बिना बुझा चूना, जिसको अपन लोग बोलते हैं कैल्शियम ऑक्साइड सी ए ओ। तो ये थी आज की क्लास। आई होप आपको ये वीडियो जरूर पसंद आएगी। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए दोस्तों में, साथ ही साथ वीडियो को लाइक करिए। टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, लिंक पर क्लिक करके टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए। Thanks for watching.